Hello everyone, welcome back to my channel once again. So मैं Pankaj Kumar इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूँ codeforces round 834 834 Div 3 का सेकंड प्रॉब्लम का सॉल्यूशन, जिसका नाम है Lost Permutation. ओके, सो अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो आपको मैं बता दूँ कि इस चैनल पे मैं LeetCode, AtCoder, codeforces पे होने वाले कॉन्टेस्ट की वीडियो एडिटोरियल्स प्रोवाइड करता हूँ। तो अगर आपको ये चैनल बेनिफिशियल लगे तो Subscribe करके जाना। ओके, सेकेंड क्वेश्चन पे मूव करते हैं। यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि ये ये बहुत ही बेसिक सा जो डेफिनेशन है, वो जो भी परमुटेशन के क्वेश्चन रहेंगे वो वहाँ पे आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो ये आप चाहो तो इसको ध्यान में रख सकते हो। बेसिकली परमुटेशन क्या होता है, परमुटेशन अगर हम एन की बात करें, परमुटेशन ऑफ एन, तो वो क्या कहता है कि सारे number, all number from one to N, ठीक है, वन टू एन सारे नंबर जो हैं आने चाहिए, अपीयर होने चाहिए सारे, एंड वो सब यूनिक टाइम मीन्स एक ही बार अपीयर होने चाहिए। ओके, ऐसा कोई नंबर मिस नहीं होगा, कोई भी नंबर डबल वाई टाइम्स नहीं होगा या डबल टाइम्स से ज़्यादा नहीं होगा। इसने क्या बोला है कि एक एक फेवरेट परमुटेशन है पॉलीकार्प का, एंड वो आ, क्या करता है, मिस कर जाता है, वो लॉस्ट हो गया उसका परमुटेशन, बट उस परमुटेशन से कुछ नंबर, कुछ एलिमेंट जो है वो M element B one B two B three like B M तक, वो कुछ एलिमेंट है जो उसको मिलता है। एंड ये श्योर कह रहा है, जैसे कि उसे मिल रहा है बी वन, सॉरी हाँ B one B two B three and B M, ये एम एलिमेंट इसको मिल रहा है, ये है, ये है अपने पास, ठीक है, ये ये घुमा नहीं है। एंड उसने श्योर किया है कि जो रिमेनिंग एलिमेंट है, जो बचे एलिमेंट जो भूले हुए हैं, ये लॉस्ट एलिमेंट है उस परमुटेशन का, ये पूरा का पूरा एक परमुटेशन का पार्ट है, ये परमुटेशन एक, राइट। एंड परमुटेशन का मैंने ऊपर थोड़ा सा आपको डेफिनेशन जो है, ये ये चीज़ आपको बस ध्यान में रखनी है और कुछ नहीं है। तो परमुटेशन का डेफिनेशन आपको समझ में आ गया, तो आप समझ रहे हो कि इस परमुटेशन में से कुछ पार्ट आपको आपके पास है, बट कुछ पार्ट इसका लॉस्ट हो चुका है। एंड ये लॉस्ट पार्ट जो है, इसमें जितने एलिमेंट है उनका सम जो है वो दे दिया इसने कि चलो इसका सम है एस। अब आपको बताना है कि क्या इसने जो इन्फॉर्मेशन दिया वो सही है, मतलब कोई एक ऐसा परमुटेशन, वैलिड परमुटेशन है आपके पास जो आ, उसमें कि कुछ एलिमेंट ये भी पॉसिबल हो एंड जो लॉस्ट एलिमेंट कुछ हटे हुए एलिमेंट हो उनका सम ऐसी हो, तो कुछ ऐसा एक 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 परमुटेशन एग्जिस्ट करती है क्या? अगर करती है तो यह सबको बतानी है, अगर नहीं करता तो भाई सिंपली आपको नो कर देना।
राइट। यही है और कुछ नहीं। कंस्ट्रेंट की अगर बात करें तो कंस्ट्रेंट बहुत छोटे छोटे हैं। एम एम की वैल्यू फिफ्टी है तो मैक्सिमम आपके पास पचास एलिमेंट होंगे एंड जो एलिमेंट मिल रहा है वो भी उसकी वैल्यू भी पचास है, ठीक है। टेस्ट केस सौ ही है, एस की वैल्यू भी मीन्स आप कॉम्प्लेक्सिटी आप भी को एन ले जा सकते हो इजीली एंड आपको डेटा टाइप इंट वगैरह यूज करनी है तो वो, वो है। हम लोग इसके देखते हैं, एक इसमें एक चीज़ है वो, वो आएंगे बात पे, यहाँ पे पहले देखते हैं, ठीक है। तो ये हो गया। मैंने क्या नोटिस किया इसमें कि आपके पास जो आंसर पॉसिबल होगा वो परमुटेशन ऑफ वन टू हंड्रेड में से किसी एक का होगा, हंड्रेड से ज़्यादा नहीं जाएगा। मैंने हंड्रेड क्यों लिमिट लिया है मैं इसका रीज़न भी आपको बताऊंगा। पहले ये समझ लो कि वन टू हंड्रेड जो पर जो भी आंसर होने वाले हैं वो परमुटेशन वन टू हंड्रेड के होंगे। लाइक अगर आप सिंपली ब्रूट फोर्स भी करना चाहते हो तो वन, अगर टू का परमुटेशन लिखे तो वन टू कुछ है इस तरीके से होगा, वन टू थ्री ऐसे करके हम बना लेते हैं। अब अभी मतलब कैलकुलेशन है, मैं वहाँ पे सिम कुछ दूसरे ढंग से करूँगा, वहाँ पे ऐसा कुछ होगा, ये हंड्रेड तक जाएगा, राइट। और इसी में से कोई एक परमुटेशन होगा और एक परमुटेशन के कुछ एलिमेंट उसके पास होंगे। लाइक डेट अगर हम बात करें फर्स्ट टेस्ट केस की तो जैसे यहाँ पे देखो थ्री वन फोर, ठीक है, तो ये बेसिकली कोई है आपके पास थ्री वन फोर है और रिमेनिंग कुछ एलिमेंट है इसमें, अब पता नहीं कि कितने हैं, दो हैं, तीन है, दस है, पंद्रह है, ठीक। मैंने तो आपको बोल दिया कि चलो सौ तक है, तो अब सौ तक में तो चार एलिमेंट दे दिया, तो ये चार देने से पता चल गया कि शुरुआती तो चार तक तो कम से कम जरूरी है, ठीक। अब ये एस बोल रहा है कि तेरह है आपके पास, इस केस में देखते हैं तेरह है। अब आप जो हो इसको चार से लेकर हंड्रेड तक अगर इस, इस फैक्ट को भी साथ में लेकर चल रहे हो तो आपको कहोगे चार से सौ तक में तो कोई भी हो सकता है। मैं बोलूँगा सही बात कर रहे हो आप, सौ तक में कोई भी हो सकता है। तो अब इस एस पे डिपेंड कर रहा, तो बेसिकली अगर देखो तो ये आपका दो पाँच एंड छः, ये ये एलिमेंट का सम है। तो जब हमने क्या किया, हमने जब ब्रूट फोर्स लेट सपोज चेक कर रहे हो, छः छठे पे गए तो छठे पे मैं देख रहा हूँ कि जो जो एलिमेंट है तीन है, एक है, चार है, इन सबको छोड़ के कौन सा एलिमेंट मिस है। अगर छः का परमुटेशन ये रहा, ये आंसर जो है, ये नंबर जो है वो छः के परमुटेशन का आंसर है, ठीक है, इसका जो एरे लॉस्ट है वो छः के परमुटेशन है, तो इसमें कौन कौन सा नंबर मिस है, टू फाइव सिक्स एंड इसका सम ले लें तो क्या होगा थर्टीन, एंड गिवन मेरा सम क्या है थर्टीन। तो अगर ये दोनों मैच कर गया तो यस यहीं पे एक मुझे परमुटेशन मिल गई, अदरवाइज मैं और आगे बढ़ूंगा, ठीक है।
ओके, तो ये चीज़ आपको वन टू हंड्रेड सबके लिए चेक करनी है, ठीक है। अब मैं मैं कैसे बोल रहा हूँ कि हंड्रेड तक ही जो है पॉसिबिलिटीज है, इस चीज़ को समझिए। यहाँ पे एस का वैल्यू दिया है थाउजेंड, तो आपकी एस की जो मैक्सिमम वर्स्ट केस की हम देख रहे हैं तो उसकी वैल्यू है थाउजेंड एंड एम जो है वो फिफ्टी है, ठीक है, नंबर ऑफ एलिमेंट फिफ्टी है एंड बी आई भी फिफ्टी है। तो अगर हम ऐसा मान भी लें कि सारे एलिमेंट अपने फिफ्टी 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 दे रहे हैं तो भी इसका सम जो होगा वो ढाई हज़ार पे आ जाएगा एंड टोटल सम देखें तो पैंतीस सौ, ठीक है। मैंने बस सिंपली देखा कि अगर सौ तक की हम बात कर रहे हैं तो कितना आएगा, ये उससे भी कम हो जाएगा, एग्जैक्ट मैंने निकाला नहीं, ठीक है। तो इस केस में भी देखो तो आपका जो है वो फाइव थाउजेंड पे जा रहा, तो इतना तक तो भी नहीं जा रहा, आई थिंक सेवेंटी एट्टी तक ही रह रहा। तो मैंने सेफ केस चलो यार हंड्रेड तक लिया और उसके बाद इससे पता चल गया कि अपना मैक्सिमम सम ही थ्री थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड है, तो फाइव थाउजेंड चाह ही नहीं सकता कभी। तो चलो इतना तक लिया। अब बस सिंपली वही करना, आपको ब्रूट फोर्स देखना है हर एक परमुटेशन के लिए, राइट। मैंने इस वे में किया, ठीक है। अब मैं आपको कोड दिखाता हूँ अपना। तो यहाँ पे जिस जो जो सारे एलिमेंट है, तो क्योंकि मैंने हंड्रेड कर दिया कि हंड्रेड से ज़्यादा नहीं परमुटेशन होगा, ठीक है। तो एलिमेंट मैंने वन वेस्ट इंडेक्सिंग में यहाँ पे बुलियन एरे में रख लिया कि कौन कौन से एलिमेंट मुझे दिए हुए हैं, उनका ट्रैक रखना होगा क्योंकि उनको बार बार चेक करना है मुझे, राइट। एंड एक मैक्सो मैंने रख लिया, तो अपना स्टार्टिंग जो होगा वो मैक्सो से ही शुरू होगा, ये भी हमने डिस्कस कर लिया था। आप चाहो तो इसको वन पे रखोगे तो वहाँ पे कुछ और आपको कॉम्प्लेक्सिटी हैंडल करनी पड़ेगी थोड़ी सी। ओके, अगर ये परमुटेशन है, आईथ आईथ परमुटेशन है अपना, तो उसका सम क्या होगा, I into I plus one by two, sum निकाला, टेम्प एम निकाला, ठीक है। अब मैं चेक कर रहा हूँ वन टू आई, सारे नंबर परमुटेशन के पार्ट होते हैं, ये हमने डेफिनेशन में देखा था कि सारे नंबर एक एक बार आने चाहिए, राइट। तो सारे नंबर को एक एक बार देखना है मुझे। V J equal to true, तो जो जो एलिमेंट है हमारे पास, ठीक है, उनका मैं काउंटिंग रख रहा हूँ और उसको सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ। तो बेसिकली जो नहीं मिले, जो लॉस्ट एलिमेंट है, उनका सम मुझे मिल जाएगा सम में, सम वेरिएबल में उनका सम मिल जाएगा। और टेम्प एम, टेम्प एम जो है वो काउंट कर रहा है कि कितने एलिमेंट मिले हुए हैं, तो मिले हुए एम एलिमेंट होने चाहिए और सम जो है वो गिवन एस के इक्वल होना चाहिए। मतलब कि जो बचा हुआ एलिमेंट है उसका सम एस है और जितने एलिमेंट मुझे इस परमुटेशन के मिल रहे वो सारे के सारे गिवन एलिमेंट ही थे, ठीक है। ऐसा तो ऐसा पॉसिबल भी हो सकता है ना, आपने बोला कि चलो यार ऐसा है, आपने उस टेम्प एम को काउंट करना भूल गए अगर आप, ठीक है।
मैंने दे दिया कि चलो अपना सम जो है थ्री गायब है एंड आपके पास एलिमेंट एक ही है और एक मैंने चार दे दिया, ठीक। अब चार है, अब यहाँ पे तीन भी हो सकता है, तीन के साथ में चार, वन टू के साथ में चार, ठीक है, और केसेस हो सकते हैं ऐसे। तो वो आपको ये अगर आपने काउंट नहीं रखा तो आपको प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है, तो रॉन्ग आंसर आने के चांसेस हैं, तो उस वजह से ये आपको रखना बहुत ज़रूरी है। तो ये चीज़ हो गया। जहाँ पे भी आपको ये चीज़ें होगी आपको यस प्रिंट कर देना है एंड सिंपली रिटर्न कर देना है। अगर किसी भी, किसी भी आपको परमुटेशन में नहीं मिलता है तो आप सी आउट नो कर दो, सिंपल। अब सारे परमुटेशन आपने सारी पॉसिबिलिटी चेक कर ली, कोई भी पॉसिबिलिटीज में आपको मैच नहीं कर रहा, मीन्स वो परमुटेशन एग्जिस्ट ही नहीं करती है जिस परमुटेशन के बारे में बात कर रहा है वो, राइट, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से मैंने अप्रोच अपना यूज किया है। एंड आप अगर देखो तो इसको ये आपका जो होगा हंड्रेड, और इस वर्स्ट केस की बात भी कर लें तो हंड्रेड इंटू हंड्रेड, ठीक है। तो आपको ये कॉम्प्लेक्सिटी अगर हम देखें तो कुछ ज़्यादा खास नहीं है। ओके, सो इस वीडियो में इतना ही था एंड आई होप आपको आपका डाउट जो होगा वो क्लियर हो गया होगा। बट स्टिल अगर आपको कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ, ठीक है। एंड नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको क्वेश्चन का लिंक, कोड का लिंक एंड telegram channel का लिंक आपको मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर अपना देख सकते हो। ओके, एंड मैंने इनिशियली टॉपमेट पे कुछ सर्विसेज शुरू किया है एंड आई होप आपको ये काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा। तो ये सर्विसेज बेसिकली पेड है, ठीक है, बट इसका कॉस्ट बहुत ही बहुत ही मैंने कम रखा है, तो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होगा। आप जाकर एक बार चेकआउट कर लेना, इस चीज़ का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो में, टिल now bye bye.